हेलो एवरीवन, आपका अपने यूट्यूब चैनल Bharat Entertainment में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको vodafone idea की फाइव सर्विस के बारे में बताऊंगा। vodafone idea अपनी फाइव सर्विस कब लॉन्च करेगा और ऑल इंडिया पे कब लॉन्च होगा और vodafone idea की फाइव सर्विस सर्विस पे क्या update है, इसके बारे में आपको फुल डिटेल में बताया जाएगा। Vi की 5G service कब शुरू होगी, चलिए देखते हैं दोस्तों इस वीडियो में। vodafone idea की फाइव सर्विस को लेकर बड़ा update, सीईओ ने बताया देरी की वजह। vodafone idea की फाइव सर्विस का इंतजार जल्द खत्म होने वाला है। कंपनी जल्द ही पूरे देश के सभी टेलीकॉम सर्कल में फेस वाइज 5G service शुरू कर सकती है। कंपनी के सीईओ ने 5G service launch होने में हुई देरी की वजह पर पर से भी पर्दा हटाया है। vodafone idea Vi की फाइव सर्विस का इंतजार जल्द खत्म होने वाला है। इसे लेकर एक बड़ी update सामने आई है। कंपनी के सीईओ अक्षय मुंद्रा ने vodafone idea की 5G service launch होने में हुई देरी और नेटवर्क डिप्लॉयमेंट को लेकर बड़ी जानकारी शेयर की है। यही नहीं, भी कंपनी ने वित्त वित्त वर्ष 2024-2025 की पहली तिमाही का रिजल्ट भी जारी किया है। पहली तिमाही में कंपनी अपने घाटे को कम करने में कामयाब हुई है। हालांकि Vi के एक्टिव यूजर्स की संख्या उन्नीस दशमलव थ्री थ्री करोड़ से घटकर अठारह दशमलव एट्टी थ्री करोड़ रह गई है। मोबाइल टैरिफ बढ़ने का कंपनी पर असर दिखा है। कंपनी के सीईओ ने माना कि सरकारी टेलीकॉम कंपनी बीएसएनएल में Vi के कई यूजर्स ने अपना नंबर पोर्ट कराया है। हालांकि कंपनी इस बात को लेकर आश्वस्त है कि ये यूजर्स एक बार फिर से Vi के साथ जुड़ सकते हैं। बीएसएनएल ने निजी टेलीकॉम बीएसएनएल ने निजी टेलीकॉम कंपनी द्वारा मोबाइल टैरिफ बढ़ने के बाद लाखों नए यूजर्स जोड़े हैं, लेकिन ले, जिनमें से ढाई लाख वो यूजर्स हैं जो पहले से निजी टेलीकॉम कंपनियों की सेवा ले रहे हैं। Vi 5G service को लेकर बड़ा update. vodafone idea के सीईओ ने बताया, कंपनी ने 4G नेटवर्क एक्सपेंशन और कमर्शियल 5G डिप्लॉयमेंट के लिए लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स फाइनलाइज कर लिया है। 5G service को रोल आउट करने के लिए कंपनी ने एरिक्सन और नोकिया के साथ चर्चा कर रही है। इसके फाइनलाइज्ड होने के साथ ही कंपनी अपना 5G service launch कर देगी। अक्षय मुंद्रा ने बताया, जल्द ही देश के कुछ क्षेत्रों में 5G service को रोल आउट कर दिया जाएगा। साथ ही 4G नेटवर्क को एक्सपेंड भी किया जा रहा है। टेलीकॉम ऑपरेटर ने लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए वेंडर के साथ लंबी चर्चा की है। खास तौर पर उन टेलीकॉम सर्कल में लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स की ज़रूरत है, जहां चीनी वेंडर्स हुआवेई और ZTE के इक्विपमेंट लगाए गए हैं। इस वजह से हो रही है देरी। Vi 5G आने में क्यों हो रही है देरी? कंपनी के सीईओ ने बताया कि देश के कई टेलीकॉम सर्कल में हमने चीनी इक्विपमेंट का इस्तेमाल किया है, जिसकी वजह से 5G सर्विस की अनुमति नहीं है। सीईओ ने सीईओ ने बताया कि लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट को लेकर होने वाली चर्चा को जल्द खत्म किया जाएगा। इसे अधिक से अधिक अगले महीने तक फाइनलाइज कर लिया जाएगा। हालांकि कंपनी jio और एयरटेल से मिल रही टक्कर को देखते हुए जल्द ही कुछ टेलीकॉम सर्कल में 5G launch करने की पूरी तैयारी कर ली कर ली है। कंपनी पूरे देश के सभी टेलीकॉम सर्कल में 3G network 5G network को फेस आउट करने में लगी है ताकि 5G सर्विस के लिए बैंड खाली हो सके। 3G जो नेटवर्क Vi के बचे हैं उनको फेज आउट कर देगी कंपनी, फिर 3G को बंद कर देगी और अपना 5G बैंड लगा देगी और कंपनी की जगह भी खाली हो जाएगी और Vi का 5G शुरू हो जाएगा। कंपनी के पास 30 जून 2024 तक चार दशमलव वन सेवन लाख से ज़्यादा ब्रॉडबैंड साइट थे। पिछले कुछ सप्ताह में कंपनी ने छियासठ सौ से ज़्यादा नए फोर जी साइट साइट्स जोड़े हैं। Vi देश के चौदह टेलीकॉम सर्कल में इंडोर कवरेज को इम्प्रूव करने की तैयारी भी कर रही है। तो दोस्तों, ये बहुत बड़ी खबर है कि Vi अपना 4G और 5G सर्विस पे जोरों शोरों से काम में लगी हुई है।